Hello friends, welcome to UnseenEducation। और आज से जो है हमने ज्योग्राफी सीरीज़ जो हमारी चल रही थी उसके थ्योरी LECTURES जो है थर्टीन थ्योरी LECTURES थे और उनको कंप्लीट करने के बाद हम हम लोग जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं Himachal Geography क्विक रिवीजन। और इसमें जो है सेट रहेगा, सेट थर्टी थर्टी क्वेश्चंस के हैं इसमें, राइट। और दूसरी चीज़ है कि इसमें कंप्लीट 500 ज्योग्राफी क्वेश्चन हम लोग जो है कंप्लीट कराने वाले हैं। और 500 MCQs जो होंगे उनका लेवल पहले स्लो थोड़ा सा हम लोग जो है इजी लेवल के क्वेश्चंस करेंगे। आफ्टर जस्ट जैसे ही हमारे 200-300 क्वेश्चन हो जाते हैं अपने लेवल को हम लोग उसी तरीके से बढ़ाएंगे। कंप्लीट जो है हम लोग छोटे पेपर से लेके बड़े पेपर तक जितने भी एग्ज़ाम पूछे गए हैं, चाहे एच एस हो, एलाइड हो, एन टी हो, बी हेड एग्ज़ाम हो या यूनिवर्सिटी के कोई एग्ज़ाम होते हैं, कंडक्टर का है, कोई भी एग्ज़ाम Himachal HPPSC exams जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं, बलोकरा जोगटा हिमाचल दर्पण से जो हमने थ्योरी लेक्चर पढ़े थे उसी में से जो है एमसीक्यू जनरेट किए हैं, बनाए गए हैं और काफ़ी मेहनत लगी इन क्वेश्चंस को बनाने में। इन इस सीरीज़ का जो है एंजॉय कीजिए और पेपर के टाइम में जो है इस सीरीज़ को ज़रूर पढ़ के जाइए, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी 1999 से लेकर 2023 के इन बिटवीन में जितने भी मुझे लगा कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो हमने यहाँ पर कंपाइल किए हैं। आज से जो है सीरीज़ का एक नया दौर शुरू हो रहा है और ये एमसीक्यू सीरीज़ है इस बार, और 500 क्वेश्चन का ये सीरीज़ रहेगा Himachal Geography का। सेट फर्स्ट है आज और इसमें 30 क्वेश्चन है। इससे पहले जो है हमने लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड इसकी भी बात की थी लेक्चर में, राइट। तो अगर हम बात करें नॉर्थ ईस्ट में जो है हमारे हिमाचल की लोकेशन है, ब्रीफ में मैंने लेक्चर नंबर 2 में इसको इलेबोरेट किया है। तो इसका अगर हम सही आंसर देखें तो C option is the right answer, 30 degree 22 minute to 33 degree 12 minutes north latitude में जो है हमारा हिमाचल प्रदेश बसा है। और अगर हम लैटिट्यूड की बात कर रहे हैं, देखिए ये वाला जो रीजन है यहाँ से लेकर यहाँ तक इस तरीके की जो पैरेलल लाइंस होती हैं, हॉरिजेंटल लाइंस जो आ रही हैं, इनको लैटिट्यूड कहा जाता है। और this is the right answer, C is the right option. Okay, इसके बाद देखिए साइड वाइज मैंने दूसरा भी इसमें डाला है ईस्ट लॉन्गिट्यूड। अगर लॉन्गिट्यूड की बात करें कि हिमाचल प्रदेश जो है किस बिहाफ पर बंटा है, तो इसका जो सही आंसर है 75 degree 47 minute to 79 degree 4 minute. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं किसी भी तरीके से, या लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड दोनों पूछे जाएंगे मिक्स करके, या फिर अलग-अलग तरीके से भी ये पूछे जा सकते हैं। This is the right answer, B is the right option. Now moving forward, fourth question की बात करें Which of the following country lies to the east of Himachal Pradesh. अगर हम नॉर्थ साउथ देखिए, इस तरीके के ज्योग्राफी में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं location wise, north south east and west. अगर हम मैप के थ्रू देखें तो चाइना इसके ईस्ट में आता है और साथ ही साथ जो है तिब्बत वाला जो रीजन है वो इसके ईस्ट में लगता है। और साथ ही साथ अगर नॉर्थ की बात करें, नॉर्थ में जे एंड के वाला जो रीजन है, राइट, तो ये वाला रीजन लगता है। अगर साउथ की बात करें, देखिए साउथ में हरियाणा वाला रीजन है, राइट। अगर साउथ ईस्ट की बात करें, साउथ ईस्ट में जो है यूपी और उत्तराखंड वाला रीजन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उत्तराखंड वाला रीजन है। अगर देखिए पंजाब जो है इसके साउथ वेस्ट की अगर बात करें तो इसमें जो है पंजाब वाला रीज़न लग जाता है और वेस्ट की अगर बात करें तो पंजाब वाला रीज़न आता है। तो ये जो है इस तरीके के क्वेश्चन जो है बहुत बार पूछे जाते हैं। तो अगर हम यहाँ क्वेश्चन को देखें, ईस्ट में ना नेपाल है, अफगानिस्तान भी नहीं है, भूटान भी नहीं है, right answer is option number D Tibet, right. इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन की बात करें, देखिए Himachal Geography, ज्योग्राफी को हम लोग है क्विक रिवीजन इसका लेके चल रहे हैं। 500 MCQs हम लोग लेकर आने वाले हैं, ऐसे ही क्वेश्चंस होंगे और धीरे-धीरे जो है इसका लेवल भी बढ़ाएंगे। अभी जो हमने कंप्लीट जो थ्योरी में पढ़ा है उसमें से ही जो है क्वेश्चन हम लोग लेकर आए हैं आपके बीच में। तो एंजॉय कीजिए इन लेक्चर्स को और जितना ज़्यादा शेयर कर सके उतना शेयर कीजिए। This is your channel UnseenEducation, आपको हेल्प करेगा आपका नॉलेज बढ़ाने में, right. Which state is located to the north of Himachal Pradesh. अभी हमने, हमने बात की थी जे एंड के की अगर बात करें तो ये नॉर्थ में लोकेट है हिमाचल प्रदेश के, तो right answer is B option right answer है। देखिए इसके बाद में क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, to which direction Tibet Himachal Pradesh located. तो ये किसी भी तरीके से देखिए क्वेश्चन को तोड़ मोड़ करके पूछा जा सकता है, तो कंफ्यूज ना हो। तो अगर हम बात करें this is in east, the right answer is D, right. इसके बाद में क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, Himachal Pradesh is located to the dash of Jammu Kashmir. तो इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जम्मू कश्मीर के कौन सी लोकेशन पर जो है हिमाचल प्रदेश बसा है, तो the right answer is B, south में जो है हिमाचल प्रदेश जम्मू कश्मीर के बसा है। तो इसके बाद एट्थ क्वेश्चन की बात करें, which state is located to the south of Himachal Pradesh. देखिए हमने, अ, बाउंड्री वाला जो है इसके ऊपर कंप्लीट लेक्चर नहीं लाया है, तो ये शॉर्ट लेक्चर था, इसलिए हमने जो है इसको एमसीक्यू के थ्रू थोड़ा सा जो है बार-बार उन्हीं क्वेश्चंस को इसीलिए रिपीट कर रहे हैं ताकि आपके एक इमेज बन जाए और आप लोग जो है गलत करके ना आए क्वेश्चन को। तो इसके अगर साउथ में बताएं तो साउथ में जो स्टेट लगता है वो हमने पहले भी बात की, Haryana is the right answer, D is the option, uh, right answer जो है हरियाणा हो जाएगा इसका। देखिए ये वाला जो लोकेशन है, अ, ये इसके साउथ में बसता है, जम्मू कश्मीर नॉर्थ में आ गया, राइट, और राजस्थान यहाँ पर कोई लोकेशन नहीं है, और पंजाब अगर बात करें तो वेस्ट वाला रीजन जो है पंजाब का लगता है। अ, नाउ मूविंग फॉरवर्ड, देखिए which of Following state is located in south east of Himachal Pradesh. South east की हमने बात की थी, तो ये वाला जो रीजन है साउथ ईस्ट का है। अगर डायरेक्शन वाइज फिर से देखें हम, north south west and east, तो ये वाला जो रीजन है साउथ ईस्ट, इन दोनों को मर्ज करके जो रीजन बन रहा है वो रीजन है उत्तराखंड और यूपी वाला रीजन आता है। तो इसके जो साउथ ईस्ट में लगता है वो लगता है Uttarakhand. Right answer is D, तो ये जो है सी डी, राइट। तो पंजाब पहले भी बात की और दिल्ली वाला तो लगता ही नहीं है रीजन, और पाकिस्तान वाला रीजन भी हिमाचल के साथ में कोई बाउंड्री नहीं बनाता है। Now moving forward, the state located in the west of Himachal Pradesh. अब हिमाचल के वेस्ट में कौन सा स्टेट लगता है? अगर वेस्ट की बात करें तो ये वाला रीजन आता है वेस्ट का। वेस्ट में कौन सा रीजन आ रहा है? पंजाब वाला रीजन है। तो Haryana is in south, Tibet is in east, इसकी भी हमने बात की थी। असम तो कोई बाउंड्री बनाता भी नहीं है। और the right answer is A, Punjab is located in the west of Himachal Pradesh. देखिए आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है आप कमेंट कर सकते हैं, और कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके बताएं हमें, और क्या हम मॉडिफिकेशन करना कर सकते हैं इसमें, उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। देखिए अगला question, the altitude of Himachal Pradesh is varies from. ये भी हमने बहुत पहले पढ़ लिया है। देखिए इससे पहले हमने हिल हिल्स पढ़ी है, शिवालिक माउंटेन्स पढ़े, राइट, शिवालिक पढ़ा, उसके बाद में धौलाधार की बात की, मिड हिमालय जो था, लेसर हिमालय की बात की, इनर हिमालय जिसमें धौलाधार और दूसरा जो है पीर पंजाल की बात की, राइट। और उसके बाद हमने ग्रेटर हिमालय पढ़ा। तो इनकी जो रेंजेस है ये कहाँ से कहाँ तक वेरी करती है। अगर शिवालिक से लेकर हम ग्रेटर हिमालय अल्पाइन जोन की बात करें तो हिमाचल का जो वेरिंग एल्टीट्यूड है वो है क्या 300 टू 6000 मीटर, या फिर 250 मीटर से 7000 मीटर तक, 350 से 7000 मीटर तक, और 650 से लेकर 8540 मीटर तक। तो राइट आंसर is सी। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसको ब्रेक करके भी पूछा जाता है कि शिवालिक में कितने से कितना का आता है और इनर और लेसर हिमालय का कौन सा है एल्टीट्यूड और ग्रेटर हिमालय में कितना आता है, उसको भी हम आगे MCQs के थ्रू उसको भी कवर करने वाले हैं, राइट। तो ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और नोट्स में डाल दें इसको। Now moving forward, which of the following territory territorial zone is known as alpine zone. इसके बारे में तो हमने लेक्चर भी जब ब्रीफ कर रहे थे तो बहुत ज़्यादा ब्रीफ में पढ़ा था। देखिए ये वाला जो रेंज है ये शिवालिक रेंज है। अब तो आपको याद भी हो गई होगी, दो तीन बार अगर इन लेक्चर्स को देखेंगे तो आपको कंप्लीट जो है इसका जोग्राफिकल एस्पेक्ट जो है हिमाचल प्रदेश का वो बिल्कुल क्लियर होने वाला है। और ये देखिए धौलाधार रेंज है और ये पीर पंजाल, और साथ ही साथ ये वाली जो रेंज है this is the range of greater Himalaya.
राइट। अब ग्रेटर हिमालय जो है इसी को अल्पाइन जोन कहा जाता है, हमने लेक्चर में भी बहुत ब्रीफ में पढ़ा है। देन शिवालिक जो है, शिवालिक हिल्स लो हिल्स है, ये भी नहीं होगा। धौलाधार जो है ये भी नहीं है, जो अपनी बाउंड्री रामपुर तक बनाती है, राइट। इसके बाद greater Himalaya is the right answer, C option जो है इसका बिल्कुल सही आंसर है, right. Now moving forward, question number 13 देखिए, अ, हिमाचल में which of the following district is fully located in Shivalik hills. अगर शिवालिक हिल्स की बात करें, देखिए ये वाली जो है शिवालिक हिल्स आ रही है, तो ये जो रीजन यहाँ पर लग रहा है ये वाला रीजन कंप्लीटली शिवालिक हिल्स में आता है और इस डिस्ट्रिक्ट को जो है, अ, बाउंड्री जो बनाता है पंजाब के साथ भी बनाता है ये डिस्ट्रिक्ट, अ, कांगड़ा तो नहीं है। Una is the right answer. और ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। Una is the only district जो फुली कवर्ड है शिवालिक हिल्स में। देखिए ये वाला जो रीजन है, तो ऊना बी जो है इसका राइट आंसर है। Now moving forward, fourteenth, which of the following district does not touch Shivalik hills. क्या शिवालिक शिमला टच करता है? कौन सा ऐसा, अ, डिस्ट्रिक्ट है जो टच नहीं करता है शिवालिक रेंज को? क्या बिलासपुर करता है, कांगड़ा या फिर हमीरपुर? अगर हम ढंग से देखें तो ये वाला रीजन कांगड़ा का है, ऊना की हमने बात की, हमीरपुर और बिलासपुर वाला रीजन ये वाला लगता है, थोड़ा सा जो रीजन है ये सोलन का है। तो ये कुछ एक पार्ट है जो शिवालिक में टच होता है, शिवालिक रेंज का पार्ट है। इट मीन्स अगर हम शिमला की बात करें, शिमला से क्रॉस होती हुई धौलाधार जाती है, ना कि शिवालिक रेंज, राइट। तो अगर इसका सही ऑप्शन है option number A, A is the right answer for fourteenth question कि शिवालिक को जो है शिमला टच नहीं करता है। देखिए इसके थ्रू हिमाचल का मैप जो है बहुत ब्रीफ में कवर हो रहा है बाउंड्रीज के साथ में। Now moving forward, by what name Shivalik hills were known to the ancient. और ये भी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जितने भी क्वेश्चन हैं ये प्रीवियस ईयर्स हैं और बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो शिवालिक हिल्स को किस नाम से जाना जाता था? क्या मानक पर्वत या नंगा पर्वत, अ, व्यास हिल और त्रिगर्ता पर्वत? तो इससे जो है option number A is the right answer, Manak पर्वत के नाम से जाना जाता था एंशिएंट टाइम में, राइट। अगर हम सिक्सटीन क्वेश्चन की बात करें, देखिए which of the following towns do not fall in Shivalik hills. ये वाला शिवालिक रेंज आ रहा है और हमने जो है MCQ सीरीज़ को इस तरीके से चलाया है, जिस तरीके से लेक्चर हमारे कंप्लीट होते रहे उसके साथ में हमने MCQ PDF बनाए हैं। और अभी शिवालिक हिल्स है, इसके बाद में इनर लेसर हिमालय की बात करेंगे, देन ग्रेटर हिमालय, फिर रिवर सिस्टम। इस तरीके से जो है हम लोग MCQ सीरीज़ अपनी कंप्लीट जो है, ये भी एक अगर आप MCQ सीरीज़ डायरेक्ट जाना चाहते हैं तो ये भी आप सीरीज़ देख सकते हैं, इसमें सारे क्वेश्चंस हमने कंप्लीट किए हैं। तो which of the following town do not fall in Shivalik hills, क्या भटियात वाला रीजन है? भटियात हमने चंबा का पढ़ा था और वैली सिस्टम जब हमने पढ़ा था राइस बॉल ऑफ चंबा। और यहाँ पर जो है बासमती राइस मिलते हैं भटियात वैली में। और क्या डलहौजी वाला रीज़न है जो शिवालिक में नहीं आता, क्या रामपुर वाला रीज़न है और चुराह वाला? देखिए ये चुराह भी आता है, डलहौजी भी आता है, भटियात। और जो डू नॉट फॉल है वो रामपुर। तो इसका सही आंसर जो होगा C option is the right answer, Rampur, क्योंकि ये धौलाधार को काटता है ना कि शिवालिक रेंज को, राइट। इसके बाद बात करें सेवनटीन क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following tehsil does not fall in Shivalik hills? Which of the following tehsil does not fall in Shivalik hills? देखिए नाहन की बात करें, भोरंज, पछार और अनी, ये जो रीज़न है ये कुल्लू वाला रीज़न है और कुल्लू वाला रीज़न जो है शिवालिक में बिल्कुल नहीं आता है। तो ये चीज़ जो है मैप के थ्रू ही समझ आने वाली है। अगर हम बात करें तो शिवालिक हमने देखा था नाहन तक नीचे तक जा रही थी, मतलब कि सिरमौर तक जा रही है। भोरंज, हमीरपुर और बिलासपुर वाला रीज़न जो है सारा का सारा जो है शिवालिक हिल के अंडर में आता है। The right answer is option number D. Now moving forward अठारहवां क्वेश्चन देखें। Which of the following is the most fertile area falling in the Shivalik hills? हमने जो है वैली सिस्टम की बात बहुत अच्छे से की है, तो ये जो रीजन है ये वैलीज़ हैं। देखिए शिवालिक और धौलाधार के बीच में जो ये वाला एरिया आता है वो वैली सिस्टम है। इन वैलीज़ में सबसे ज़्यादा फर्टाइल जो अगर वैली है तो कौन सी है? क्या वो डोडरा क्वार वैली है या रिब्बा वैली है, बल्हा वैली और खजियार वैली है? देखिए अगर डोडरा क्वार की बात करें ये रोडू वाला रीजन आ गया, राइट। और रिब्बा वैली की बात करें तो ये किन्नौर वाला रीजन आ गया। और बल्हा वैली की बात करें ये मंडी में है। और खजियार की बात करें तो ये चंबा वाला रीजन आ गया, राइट। तो इसका जो राइट आंसर है मोस्ट फर्टाइल हिमाचल में जो है वैली है वो है Balha valley. This is the right answer, C option. बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया था, अभी जे ओ ए 817 का एग्जाम हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। थोड़ा सा जो है मिस्टेक उसमें की ये की थी कि उसको टाइप ठीक नहीं किया गया था, नाम किसी और तरीके से पूछा गया था। बल्हा वैली जो है इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद बात करें नाइनटीन्थ क्वेश्चन की, Himachal Pradesh is located in. अब ये हमने जब हिमालयन सिस्टम पढ़ा था और यही वो लेक्चर है, लेक्चर नंबर थ्री सबसे ज़्यादा देखे वाले, देखे जाने वाला, क्योंकि इसमें बहुत ब्रीफ में हमने बताया था कि अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें, इसका लोकेशन जो है कहाँ पर है। अगर हिमाचल की बात करें तो ये वाला रीजन जो है हिमाचल का है। क्या ये ईस्टर्न ऑफ हिमालय है? फिर से अगर हम नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट की बात करें तो हिमाचल की अगर बात कर रहे हैं तो ये हिमालय के बिल्कुल साउथ में आ रहा है। नॉर्दर्न हिमालयाज़ क्या नॉर्थ में है? नहीं, नॉर्थ में भी नहीं है, ईस्ट में भी नहीं है, इस साइड भी नहीं है हिमालय के, और सदर्न हिमालय है और वेस्टर्न हिमालय है। तो इसका जो अगर हम बिल्कुल इसकी लोकेशन देखें, वेस्ट और सदर्न हिमालय के बिल्कुल बीच में ये बसा है हिमाचल प्रदेश जो है, तो इसका जो राइट आंसर है western Himalaya is the right answer, option number D, right.
इसके बाद बात करें रेनफॉल, अगर शिवालिक की बात करें तो इसमें वेरी कितने से कितने तक करती है। अगर रेनफॉल हम, अ, शिवालिक की हिल्स की बात करें तो 1500 मिलीमीटर से लेकर 1800 मिलीमीटर के इन बिटवीन में जो है श-, शिवालिक हिल में, अ, रेनफॉल होता है। और, अ, ये देखिए twenty first question, what type of soil is found in Shivalik hills? क्या ब्लैक सॉइल है, stone embedded loam to clay, laterite soil है या रेड सॉइल है? देखिए अगर हम बात करें तो ये शिवालिक हिल्स जो है ये बनती बिगड़ती है और इसमें जो है बहुत ज़्यादा चेंजेस और स्लाइड वगैरह जो है बहुत ज़्यादा होता है और, अ, प्रोन टू अर्थक्वेक भी है। इसीलिए जो यहाँ की जो सॉइल है वो stone embedded loamy to clay है। B is the right answer for question number 21। Second, twenty second की बात करें, which of the following town does not fall in the Shivalik hills? अब शिवालिक हिल में कौन सा टाउन नहीं आता है? अगर हम चंबा की बात करें तो चंबा वाला टाउन बिल्कुल आता है। पालमपुर की बात करें, जोगिंदर नगर और मनाली। देखिए पालमपुर वाला रीजन भी शिवालिक हिल्स में आता है। जोगिंदर नगर जो पालमपुर के साथ बिल्कुल लगता है, पालमपुर और जोगिंदर नगर जो है एक दूसरे के साथ में बाउंड्री बनाते हैं। और ये वाला जो रीजन है, कभी जाएंगे तो बैजनाथ वाला रीजन है, बैजनाथ होते हुए, पालमपुर बैजनाथ होते हुए जोगिंदर नगर आप जा सकते हैं बहुत आराम से। और इसका जो राइट आंसर है मनाली, और मनाली वाला जो रीजन है ये कुल्लू का है और ये जो है धौलाधार जो है इस साइ-, इस रीजन से होकर क्रॉस होती है। The right answer for twenty second is Manali is the right answer. Now moving forward, which is the maximum altitude of, what is the maximum altitude of inner Himalaya? अच्छा, इनर हिमालय इससे पहले जो है हमने शिवालिक को कंप्लीट किया, उससे जितने भी क्वेश्चंस बनते थे, जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको हमने कंप्लीट किया। इसके बाद जो है हम इनर हिमालय और जिसे कि लेसर हिमालय भी कहा जाता है और भी इसे जो है हिमाचल हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हिमाचल हिमालय भी इसे ही कहा जाता है क्योंकि मैक्सिमम जो एरिया है हिमाचल का वो इसमें, अ, लाई करता है। अगर इसके एल्टीट्यूड की बात करें 1500 metre, three, three five zero zero metres, four thousand या 45। देखिए अ-, अभी हमने जो three fifty to seven thousand, अ, metres की बात की थी, राइट। ये अगर एल्टीट्यूड जो हिमाचल में हिमालय का है वो इस तरीके से रीजन, अ, डिस्ट्रीब्यूटेड है। अगर हम 350 से लेकर, अ, आपका 1500 की बात करें तो ये शिवालिक है, राइट। अगर हम 1500 से 4500 के इन बिटवीन की बात कर रहे हैं तो ये इनर और लेसर हिमालय आ जाता है। नेक्स्ट जो है हम लोग, अ, जब ग्रेटर हिमालय आएगा तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ पर पढ़ेंगे। अगर इनर हिमालय की बात करें तो D is the right answer. तो 4500 मीटर्स तक जो है इनर हिमालय का एल्टीट्यूड है, राइट। इसके बाद ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन को देखें, Which of the following districts does not fall in inner Himalaya? देखिए, क्या कांगड़ा इनर हिमालय का पार्ट है, क्या हमीरपुर इनर हिमालय का पार्ट है, सिरमौर या मंडी? तो इनर हिमालय की अगर बात करें तो ये वाला जो रीजन है, हमीरपुर वाला रीजन है, ये इनर हिमालय में नहीं आता है, क्योंकि कांगड़ा का ये देखिए धौलाधार यहाँ से क्रॉस हो रही है, मंडी और मंडी से तो ये धौलाधार यहाँ से क्रॉस होती हुई जा रही है। तो राइट राइट आंसर जो हमीरपुर बनता है इसके लिए ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन के लिए, राइट। इसके बाद बात करें inner Himalaya are also known as, inner Himalaya को किस नाम से जाना जाता है? मिड माउंटेन्स भी कहा जाता है क्या, डीप हिमालय माउंटेन या एक्सट्रीम हिमालय और ड्रिफ्टिंग माउंटेन। तो ड्रिफ्टिंग अगर माउंटेन की बात करें तो शिवालिक है, अभी हमने पहले भी बात की इसके बारे में, राइट। और एक्सट्रीम हिमालय अल्पाइन जोन आ जाता है, ये भी नहीं होगा। तो इसके साथ में डीप हिमालय ये भी नहीं है। मिड माउंटेन्स जो है इनर हिमालय का, देखिए ये वाला जो रीजन है इसे इनर हिमालय कहा जाता है और इसको मैंने पहले ही बताया लेसर हिमालय भी कहा जाता है, हिमाचल हिमालय इसी को कहा जाता है और मिड माउंटेन के नाम से भी इनर हिमालय को बुलाया जाता है। This is the right answer option number A. और बहुत बार ये इस तरीके के क्वेश्चन जो है एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए पूछ लेता है। Now twenty six question, what type of soil is found in inner Himalaya? वहाँ पर जो थी लोमी सॉइल थी, ब्लैक सॉइल है या फिर रेड लेटराइट है, silty loamy to clay loamy of dark brown colour या फिर सैंडी लेटराइट टू क्ले। तो अगर हम इनर हिमालय की सॉइल की बात करें तो C silty loam to clay loam of dark brown colour की जो है यहाँ पर सॉइल मिलती है। इसके बाद बात करें ट्वेंटी सेवन्थ क्वेश्चन की, the Himalayan range Pir Panjal largely fall in which district. देखिए अगर हम पीर पंजाल की बात करते हैं तो ये वाली जो रेंज है पीर पंजाल रेंज है और इनर और लेसर हिमालय का ये पार्ट है। क्या ये कांगड़ा में सबसे ज़्यादा पाई जाती है या कुल्लू में है या चंबा में है या किन्नौर है? देखिए अगर हम ढंग से देखें तो पीर पंजाल जो है यहाँ से मैं चेंज कर देता हूँ, यहाँ से देखिए यहाँ से यहाँ तक आते हुए और यहाँ से ग्रेटर हिमालयन रेंज जो है इसके साथ मर्ज हो जाती है और बाद में कंटिन्यू होता है ग्रेटर हिमालयन रेंज के नाम से। तो पीर पंजाल का जो रीज़न है वो ये वाला रीज़न आ जाता है, इतना सा रीज़न जो हिमाचल में है पीर पंजाल का है। और अगर हम इसके पीछे बना मैप देखें तो ये ऑरेंज कलर में जो है ये चंबा डिस्ट्रिक्ट है। तो पीर पंजाल की अगर सही मायने में हम देखें तो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा ये फॉल करती है रेंज? तो कांगड़ा में बिल्कुल नहीं, कुल्लू में बिल्कुल नहीं, Chamba is the right answer, C is the right answer for twenty seventh question, right. और कमेंट करके बताएँ जहां पर पीर पंजाल और ग्रेटर हिमालय मिलते हैं उस जगह को किस नाम से जाना जाता है। हमने इसको थ्योरी में बहुत ब्रीफ में वहाँ लोकेट करके बताया है। अब मूविंग फॉरवर्ड ट्वेंटी एट क्वेश्चन को देखते हैं। The Himalayan range Dhauladhar largely fall in which district. देखिए अब धौलाधार की अगर बात करें, ये वो रेंज है धौलाधार, देखिए, और ये कांगड़ा है, बॉर्डर बनाती है मंडी और कुल्लू के साथ में, और साथ में शिमला में जाती है। तो अगर हम सबसे ज़्यादा रीज़न देखें तो ये जो रीज़न है धौलाधार का, ये मैक्सिमम आ रहा है। क्या ये कांगड़ा में है या फिर चंबा है या मंडी है कुल्लू है? Option is A right answer जो है इसका ऑप्शन नंबर ए, कांगड़ा में सबसे ज़्यादा जो है धौलाधार रेंज है। और ये भी हमने बहुत ब्रीफ में बताया है, धर्मशाला वाला रीज़न जो है वहाँ से बहुत अच्छा जो व्यू है इन रेंजेस का, श्वेत माउंटेन के नाम से भी जाने जाते हैं, तो वहाँ पर इसका बहुत अच्छा व्यू देखने को मिलता है, राइट। और second last question for today, the minimum altitude of alpine zone कितना है? अब इसके बाद में देखिए, इससे पहले हमने शिवालिक पढ़ा, उसके बाद में हम जो है लेसर हिमालय की बात कर चुके हैं, उसमें सॉइल्स वगैरह जितने भी क्वेश्चन बनते थे, एल्टीट्यूड वगैरह की बात की, और किस नाम से जाना जाता है वो भी बात की। इसके बाद हम अल्पाइन जोन में आ रहे हैं और अल्पाइन जोन तीसरी जो माउंटेन रेंज है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। इसका जो एल्टीट्यूड है, अगर एल्टीट्यूड की बात करें 350, शिवालिक की अगर बात करें 350 टू 1500 हमने पढ़ा, एंड लेसर की बात करें तो 1500 टू 4500 पढ़ा। अब 4500 से अबव टिल 7000 मीटर्स तक अगर हम बात करें तो ये कौन सा जोन आता है? अल्पाइन। क्या ये 3600 है, 4500 है या 4000 या 6500 मीटर? तो 45 से अबव जो है मिनिमम, जो मिनिमम अगर बात करें, मिनिमम यहाँ पर लिखा है, देखिए इस तरीके से क्वेश्चन जो है कंफ्यूज करने वाले होते हैं। मिनिमम जो है 4500 से स्टार्ट हो जाता है अल्पाइन जोन और आगे जो है मूव ऑन करता है 7000 तक, राइट। और which one among the following district does not fall in alpine zone. अब अल्पाइन जोन जो है, ये वाला जो रीजन है, ये वाला रीजन अल्पाइन जोन में आता है। अगर यहाँ की बात करें लाहौल एंड स्पीति वाला रीजन है, ये वाला अगर बात करें किन्नौर वाला रीजन है, देखिए, और थोड़ा सा रीजन जो है रोहतांग वाला, जो रोहतांग पास वाला एरिया जो आता है वो भी इसमें इंक्लूडेड है अल्पाइन जोन में। तो क्या ऑप्शन नंबर किन्नौर या चंबा, बी शिमला एंड लाहौल स्पीति। देखिए किन्नौर अल्पाइन जोन में आता है, बिल्कुल आता है। चंबा अल्पाइन जोन का थोड़ा सा पार्ट पीर पंजाल वाला रीजन जो है ये अल्पाइन जोन में आता है, बिल्कुल आता है। लाहौल स्पीति की अगर बात करें, ये तो पूरा का पूरा जो है इसी से ढका है। द राइट आंसर जो डज नॉट फॉल की बात की है इसने, तो right answer is option number C, Shimla जो है इसमें नहीं इंक्लूडेड है। शिमला ये देखिए, शिमला ये बिल्कुल बाहर है ग्रेटर हिमालयन रेंज से, तो शिमला इसका राइट आंसर है। Option number C is the right answer for question number 30। तो ये जो है Himachal GK की जो है ज्योग्राफी की क्विक रिवीजन सीरीज़ चलाई है हमने। हर एक जो सेट है उसमें 30 क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं। और आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है आप बता सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग और keep supporting and stay tuned with us, subscribe my channel ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। This is UnseenEducation, I am signing off, thank you.